चित्तौड़गढ़ की महारानी पद्मावती और अन्य रानियों का अग्नि जौहर भले ही जग प्रसिद्ध हो, लेकिन क्या आप जानते हैं कि Rajasthan के किस प्रसिद्ध दुर्ग में चित्तौड़गढ़ से पहले ही अग्नि जौहर और जल जौहर रानियां और राजकुमारियां कर चुकी थी? जी हाँ, Ranthambore दुर्ग में हमीर देव चौहान और अलाउद्दीन खिलजी के बीच युद्ध के बाद रानी रंगा देवी ने अन्य रानियों के साथ जौहर किया था। उसी समय हमीर देव चौहान की पुत्री राजकुमारी पद्मना ने भी अन्य राजकुमारियां और कुंवारी कन्याओं के साथ तभी जल जौहर किया था। यह Rajasthan का पहला जल जौहर था। आइए आपको बताते हैं पहले जौहर की पूरी कहानी। सवाई माधोपुर से लगभग छह मील दूर Ranthambore दुर्ग अरावली पर्वत श्रृंखला से घिरा हुआ है। Ranthambore का वास्तविक नाम रंथपुर है, अतः रण की घाटी में स्थित नगर। इस दुर्ग का निर्माण राजा सज्जन वीर सिंह नागिन ने करवाया था और उसके बाद उनके कई उत्तराधिकारियों ने Ranthambore दुर्ग के निर्माण की दिशा में योगदान दिया। अबुल फजल इसके बारे में कहा कि अन्य सब दुर्ग नंगे हैं, यह बख्तरबंद किला है। राव हमीर देव चौहान की भूमिका इस किले के निर्माण में प्रमुख मानी जाती है। हमीर देव चौहान ने अलाउद्दीन खिलजी के विद्रोही सेनापति मीर मोहम्मद शाह और अपने यहाँ शरण दी थी। इसके क्रोधित होकर और अपनी साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा को पूरा करने के लिए 1300 में खिलजी ने विशाल सैन्य बल के साथ Ranthambore पर आक्रमण कर दिया। इसके सेनापति नुसरत खां मारा गया। इस दौरान किले पर कब्जा करने की कोशिश की, लेकिन ऐसा करने में विफल रहा। तीन असफल प्रयासों के बाद खिलजी की सेना एक जुलाई 1300 में Ranthambore किले पर कब्जा कर लिया। Ranthambore दुर्ग तक पहुंचने का मार्ग संकरी व तंग घाटी से होकर गुजरता है। दुर्ग इस प्रकार बना है कि उसकी प्राचीर पहाड़ियों के साथ एकाकार हो गई प्रतीत होती हैं। किले में ऐतिहासिक स्थानों में हाथी पोल, गणेश पोल, नौलखा दरवाजा, सूरज पोल और त्रिपोलिया प्रमुख प्रवेश द्वार हैं। त्रिपोलिया अंधेरी दरवाजा भी कहलाता है। इसके पास से एक सुरंग महलों तक गई है। इसके अलावा हमीर महल, रानी महल, हमीर की कचहरी, बादल महल, बत्तीस खंभों की छतरी, रनीहार तालाब, सुख सागर और पद्म तालाब प्रमुख हैं। पद्मला तालाब वही है जहां हमीर देव चौहान की राजकुमारियां और कुंवारी कन्याओं ने जन जौहर किया था। तब विवाहित महिलाएं अग्नि जौहर और कुंवारी कन्या जन जौहर करा करती थी। Ranthambore दुर्ग का गणेश जी का मंदिर कई मामलों में अनूठा है। इस मंदिर को भारतवर्ष का ही नहीं विश्व का पहला गणेश मंदिर माना जाता है, जहां पर गणेश जी त्रिनेत्रीधारी के रूप में विराजमान हैं। यह प्रतिमा स्वयं प्रकट हुई है। देश में ऐसे केवल चार गणेश प्रतिमा ही हैं। इसे रणथंभौर मंदिर भी कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि अंतिम युद्ध भी हमीर सिंह ही जीते थे। स्थानीय स्तर पर किंवदंती है कि अलाउद्दीन खिलजी के साथ जब अंतिम रण के लिए हमीर सिंह सेना के साथ गए तो उन्होंने रानियों से कहा कि युद्ध के बाद केसरी झंडा लहराए तो समझिए हमारी जीत हुई और यदि खिलजी के काले झंडे लहराए तो हार युद्ध। युद्ध में हमीर सिंह जीत गए थे, लेकिन उनके तीन विश्वासघाती सेनापति अपने सैनिकों के साथ काले झंडे लहराते हुए दुर्ग की तरफ भागे। रानियों ने काले झंडे देख जौहर का निर्णय ले लिया। हमीर देव ने हाथी पोल के पास रणमल को पकड़ा और तलवार से उसका शीश काट दिया। बाकी दोनों कमांडरों ने आगे आकर गणेश पोल को बंद कर दिया। तब हमीर अपने इष्ट शिवजी का स्मरण करते हैं तो शिव की कृपा से उनका घोड़ा पवन वेग से उड़ता हुआ किले की दीवार को पार कर जाता है। लेकिन हमीर के पहुंचने से पहले ही रानियां अग्नि जौहर और राजकुमारियां जन जौहर कर लेती हैं। यह देखकर हटी हमीर देव चौहान अपना शीश काटकर शिव को अर्पित कर देते हैं।